नमस्कार दोस्तों, स्वागत है। उम्मीद है कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे, आप लोगों की तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। क्या सिर्फ स्टैटिक पढ़ भर लेने से आपका सिलेक्शन हो जाएगा क्या? नहीं, पॉसिबल नहीं है। अगर हमें अब सिविल सर्विसेज में सिलेक्शन लेना है तो वर्तमान में जो घटनाएं चल रही हैं इनकी जानकारी होना भी उतना ही जरूरी है जितना कि स्टैटिक की जानकारी होना। <clears throat> अभी पिछले कुछ दिनों से आप no confidence motion को सुन रहे होंगे, अविश्वास प्रस्ताव को सुन रहे होंगे कि अविश्वास प्रस्ताव लाया जा रहा है, no confidence motion लाया जा रहा है। ये क्या होता है जानते हैं, समझते हैं। उससे पहले आप थोड़ा सा जान लीजिए कि भारत का एक राज्य है मणिपुर, उसमें एक एक ऐसी घटना घटित हुई जिससे law law and order failure हुआ और उसके बाद जब राज्य सरकारें बेहतर तरीके से काम नहीं कर पाती हैं तो भारत सरकार से उम्मीद की जाती है कि वो अब उनको अपने अंडर में लेगी और वहाँ पे जो भी इश्यूज हैं उनको रिजॉल्व करेंगे। तो इसीलिए जो विपक्ष है उस विपक्ष के द्वारा सरकार के खिलाफ एक no confidence motion लेके आया जा रहा है। हम उसको समझने की कोशिश करते हैं। देखो बच्चा, no confidence motion की अगर मैं बात करूं तो बहुत सिंपल सा है ना, बहुत सिंपल सा मीनिंग आपसे कोई पूछ सकता है कि क्या होता है अविश्वास प्रस्ताव। देखो, जैसे मेरा और आपका रिलेशन है, एक स्टूडेंट और टीचर का है। आप मेरे में भरोसा रखते हैं इसलिए आप मुझसे पढ़ रहे हैं। जिस दिन तक आपको मुझ पर भरोसा है तब तक ही आप क्लास को पढ़ेंगे, और नहीं होगा उस दिन आप क्लास छोड़ के चले जाएंगे, क्योंकि हमारे बीच में कोई लीगल एग्रीमेंट नहीं है ना आपने मुझे किसी एक प्रोसेस के थ्रू चुना। लेकिन जो सरकार होती है ना, उस सरकार को चुना जाता है, क्योंकि भारत ने एक संसदीय शासन प्रणाली को अपनाया हुआ है, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को अपनाया है, जिसको वेस्टमिंस्टर मॉडल के नाम से जानते हैं ब्रिटेन में, जहां जो सरकार होती है वह चुनी हुई होती है जनता के द्वारा और उसका रिस्पॉन्सिबल होती है टुवर्ड्स दी लोकसभा। ध्यान रखना, भारत के संविधान का एक आर्टिकल है 75, 75 के सब आर्टिकल 3 में हमने बोला हुआ है कि जो सरकार है वह लोकसभा के प्रति कलेक्टिवली सामूहिक तौर पर रिस्पॉन्सिबल होगी। मतलब क्या होता है सर, जब सरकार अगर भरोसा रखती है जनता में या जनता सरकार में भरोसा रखती है तब तक ही वह शासन कर पाती है। मतलब क्या हुआ समझो, जैसे सरकार ने अगर कोई गलत काम कर दिया, गलत काम कर दिया और वह काम उस पर प्रूफ हो जाते हैं तो फिर सरकार चली जाएगी, सरकार बर्खास्त हो जाएगी। इतना सा ही मतलब होता है कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी का कि सभी लोग सामूहिक तौर पर रिस्पॉन्सिबल हैं लोकसभा के प्रति। अगर किसी एक व्यक्ति ने भी गलत किया तो सरकार गिर जाएगी, सरकार को इस्तीफा देना पड़ेगा। ये तो बात हुई कि हमने कौन सी कार्यप्रणाली लेकर आए हैं, वो है वेस्टमिंस्टर मॉडल ब्रिटेन का। जबकि अमेरिका का जो राष्ट्रपति है वो रिस्पॉन्सिबल नहीं है अपने कार्यों के प्रति अपने लेजिस्लेचर में, लेकिन भारत की सरकार होती है। तो सर ये नो कॉन्फिडेंस का मतलब क्या है, आप ये तो बता ही नहीं रहे। बच्चे समझो, देखो हमारे संविधान का आर्टिकल जो 75(3 है ये रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात करता है।
अब रिस्पॉन्सिबिलिटी कब होगी? जब तक विश्वास होगा। अब हमारे पास एक व्यवस्था है विपक्ष, और उस विपक्ष को अगर कभी ऐसा लगता है कि सरकार में भरोसा नहीं है, अब हमें लगता नहीं है कि ये उतने बेहतर तरीके से काम कर पा रहे हैं जितने बेहतर तरीके से करना चाहिए, तो उनके लिए वो No-Confidence Motion लेके आ जाता है। तो क्या No-Confidence Motion का भारत के संविधान में वर्णन है? नहीं है। फिर भारत के संविधान का एक आर्टिकल है, आर्टिकल नंबर 118, यहां बोला गया है कि रूल्स, जो संसद है ये संसद रूल बना सकती है, ये नियम बना सकती है अपनी प्रक्रिया के, अपने प्रोसेस के। तो क्या होगा, पार्लियामेंट ने एक रूल बनाया, रूल नंबर 198। इस 198 में प्रोविजन किया गया है No-Confidence Motion का। आपसे कोई पूछ सकता है कि जो अविश्वास प्रस्ताव है ये किसके तहत लाया जाता है, आप बताएंगे नियम संख्या एक के अंतर्गत। ये नियम किसने बनाया है? ये नियम संसद ने बनाया है, ध्यान रखिएगा। क्या संविधान में वर्णन है? नहीं है। तो हम छोटे से बहुत सरल शब्दों में इसको समझते हैं। अविश्वास प्रस्ताव एक ऐसा प्रस्ताव है जो विपक्ष के द्वारा लाया जाता है सरकार के खिलाफ। बेटा कौन लेके आएगा? विपक्ष लेके आएगा। किसके खिलाफ? सरकार के खिलाफ। और अगर विपक्ष इसमें सफल हो गया, मतलब जितनी सदस्य संख्या चाहिए इसके फेवर में अगर उतनी मिल गई, तो फिर क्या होता है? फिर सरकार गिर जाती है। ऐसा होता है? हाँ सर, सरकार गिर जाएगी, ध्यान रखिएगा। तो डायरेक्ट गिर जाएगी क्या? नहीं। जैसे ही अविश्वास प्रस्ताव पास होता है, सफल होता है, फिर सरकार को विश्वास प्रस्ताव लेके आना पड़ता है, कॉन्फिडेंस मोशन यहाँ पे लेके आना पड़ता है, ध्यान रखिएगा। तो कौन से नियम के अंतर्गत? एक सौ अंठानवे। किसने बनाया? पार्लियामेंट ने। किस आर्टिकल के अंतर्गत? 118 आर्टिकल के अंतर्गत। ठीक है भाई, चलिए अब हम लोग जानते हैं कि अविश्वास प्रस्ताव की कहानी। देखो भाई, अभी तक 1963 में, उन्नीस में पहली बार No-Confidence Motion को लेके आया गया था। अभी तक 27 बार आ चुका है, ये 28वां होगा। ये कौन सा होगा? 28वां। ठीक है, ध्यान रखना। 15 अविश्वास प्रस्ताव आए सबसे ज्यादा इंदिरा गांधी के खिलाफ, याद रखिएगा। और पिछले 15 वर्षों में सिर्फ 4 बार ही आपके पास आया है, और एक ही जो अविश्वास प्रस्ताव है वो मोरारजी देसाई के खिलाफ सक्सेसफुल रहा था। मतलब क्या हुआ समझो, अभी तक भारत के इतिहास में 27 No-Confidence Motion आ चुके हैं, इनमें सबसे ज्यादा इंदिरा गांधी के द्वारा फेस किया गया है 15 बार। अभी तक सिर्फ एक ही No-Confidence Motion सफल हुआ है, वो है मोरारजी देसाई के खिलाफ। सबसे पहले किसके खिलाफ आया? पंडित नेहरू के खिलाफ। कौन लेके आया बच्चा, कौन लेके आया? तो आप लोग बता देंगे कि हमारे जेबी कृपलानी थे, उनके द्वारा यहाँ पर लेके आया गया था। ठीक है भाई, समझो। तो आपसे कोई पूछ सकता है कि किस पीएम के सामने कितने अविश्वास प्रस्ताव आए? बच्चा 15 आए इंदिरा गांधी के खिलाफ, 3 आए लाल बहादुर शास्त्री, 3 पीवी नरसिंह राव, 2 मोरारजी देसाई, 1 जवाहरलाल नेहरू, 1 राजीव गांधी, 1 अटल बिहारी वाजपेयी और 1 नरेंद्र मोदी जी। अब दूसरा आ चुका है, एक आया था 2018 में और अब ये कौन सा बेटा दूसरे नंबर का है। तो कितने प्रधानमंत्री ने कितने कॉन्फिडेंस No-Confidence Motion को फेस किया? आप बता देंगे कि सबसे ज्यादा इंदिरा गांधी के समय No-Confidence Motion आए थे।
उसके बाद कौन है? लाल बहादुर शास्त्री, फिर पीवी नरसिंह राव, मोरारजी देसाई, जवाहरलाल नेहरू, राजीव गांधी, अटल बिहारी वाजपेयी और नरेंद्र मोदी जी। ये सेकंड है इनके सामने, सेकंड है, ध्यान रखिएगा, ठीक है बच्चा। चलो, तो किस लोकसभा में कितने अविश्वास प्रस्ताव आए? तीसरी लोकसभा में छह आए, उन्नीस सौ बासठ से लेकर सड़सठ, छह। चौथी लोकसभा 1967 से लेकर 71 में फिर छह आए। पांचवी लोकसभा 1971 से लेकर 77 फिर चार आए। छठवीं लोकसभा में सिर्फ दो। सातवीं लोकसभा 80 से लेकर चौरासी तक तीन। फिर दसवीं लोकसभा इक्यानवे से लेकर छियानवे में तीन। फिर तेरहवीं लोकसभा उन्नीस सौ निन्यानवे से लेकर दो हज़ार चार एक। मतलब बेटा क्या है, देखो यहाँ पे जो ग्यारहवीं और बारहवीं लोकसभा है इनमें नहीं आए हैं। फिर देखो हम बात करेंगे चौदहवीं और पंद्रहवीं लोकसभा में नहीं आया है, लेकिन सोलहवीं लोकसभा में एक आया चौदह से लेकर उन्नीस। अब जो आपकी लोकसभा चल रही है इसमें भी एक आ रही, एक आने वाला है। तो किस लोकसभा में कितने No Confidence Motion आए बच्चा, इस बात का भी आप लोग ख्याल रखिएगा, सवाल बन सकते हैं। हम सिर्फ यही देख रहे हैं कि No Confidence Motion क्या है, किसके खिलाफ कितनी बार आया, कौन सी लोकसभा में आया, सबसे ज्यादा किसने फेस किए, एक बार किसके खिलाफ आया, सारी चीजें आप लोग यहाँ पे समझ रहे हैं बच्चा, ध्यान रखिएगा। अब ये होता क्या है, देखो ये केवल एक लाइन का प्रस्ताव होता है, ये सिर्फ एक सिंगल लाइन का प्रस्ताव होता है, एक सिंगल लाइन का प्रपोजल होता है, ध्यान रखिएगा। सामान्य स्वरूप इस प्रकार है, यह सदन मंत्रिपरिषद में अविश्वास प्रस्ताव करता है, मतलब इस तरीके से लेकर आया जाता है। लाएगा कौन बेटा? विपक्ष। कौन लाएगा? अपोजिशन। किसके खिलाफ? सत्ता पक्ष के खिलाफ। कौन लाता है? सत्ता पक्ष के खिलाफ, ध्यान रखिएगा। कौन सा नियम? एक सौ अंठानवे का एक ए के तहत अविश्वास प्रस्ताव लाने वाले सदस्य को स्पीकर के बुलाने पर सदन में इसके लिए अनुमति मांगनी पड़ती है। जो व्यक्ति लेके आएगा उस व्यक्ति को स्पीकर से पहले परमिशन लेनी पड़ेगी कि हम ऐसा लाना चाह रहे हैं। अगर स्पीकर अलाउ करेगा तभी लेके आएँगे। अब इसमें यह भी लिखा गया है कि स्पीकर को न्यूट्रली होना है, अगर कोई व्यक्ति लाना चाहता है तो लाने के लिए अलाउ कर देना चाहिए, ठीक है, ऐसी उम्मीद की जाती है। तो कौन लेके आएगा? विपक्ष। किसके अंतर्गत? रूल 198 के सब आर्टिकल, 198 के सब आर्टिकल 1 के सब आर्टिकल ए के अंतर्गत। 198 का 1 बी कहता है कि सुबह 10 बजे तक इस प्रस्ताव की लिखित सूचना लोकसभा के महासचिव को देनी होगी। इस समय के बाद मिली सूचना को अगले दिन मिली सूचना माना जाएगा। मतलब अगर आप लाना चाहते हैं, बिल लाना चाहते हैं, तो सुबह 10 बजे से पहले महासचिव को दे दो। अब देखो क्वेश्चन क्या पूछा जा सकता है, क्या लोकसभा स्पीकर को दो, राष्ट्रपति को दो? नहीं, महासचिव को हमको देना पड़ेगा, इस बात का ख्याल रखिएगा, ठीक है। नियम एक सौ अंठानवे दो के प्रस्ताव के पक्ष में कम से कम 50 सदस्यों का होना आवश्यक है। आप जो No Confidence Motion लेके आ रहे हैं, इस पे, इस पे कम से कम 50 लोगों के हस्ताक्षर होना चाहिए। यदि इतने सांसद ना हो तो अध्यक्ष प्रस्ताव रखने की अनुमति नहीं देते। मतलब क्या हुआ, देखो ये जो सदस्य है ना, ये हमारी लोकसभा के होना चाहिए, हमारे सांसद होना चाहिए, ऐसा नहीं कि आप विधायक लेके आ गए या कोई दूसरे व्यक्तियों को लेके आ गए। तो लोकसभा में No-Confidence Motion लाने के लिए 50 सांसदों का समर्थन जरूरी है, 50 लोगों का यहाँ पर सपोर्ट में होना जरूरी है। एक सौ अंठानवे तीन के तहत अध्यक्ष अनुमति मिलने के बाद इस पर चर्चा के लिए एक या अधिक दिन या किसी दिन के एक भाग तय करता है। तो एक सौ अंठानवे के तीन ये कहता है कि जो स्पीकर है ये समय डिसाइड करेगा कि इस पर कितनी चर्चा करनी है। और एक सौ अंठानवे चार के तहत अध्यक्ष चर्चा के अंतिम दिन मतदान के जरिए निर्णय की घोषणा करता है। मतदान कैसा होगा, मतदान कैसा होगा देखो बेटा, इक्यावन प्रतिशत, इक्यावन प्रतिशत लोगों का सपोर्ट यहाँ पर मिलना चाहिए, जितने भी सांसद हैं उसके 51% मिलना चाहिए, तब जाकर ही पास माना जाएगा। और अगर पास हो गया, अगर पास हो गया तो फिर सरकार विश्वास लेके आएगी कि भाई हमारे पास विश्वास है या नहीं है, वो बताएगी, खत्म कहानी। तो सरकार गिर जाती है। अभी तक एक ही सरकार गिरी है, ठीक है, एक ही गिरी है। किसकी गिरी है बच्चा? वो है मोरारजी देसाई की। तो No-Confidence Motion बेटा चर्चा में बहुत था, हमने इसमें बहुत सारा बा, बातें नहीं की हैं, सिर्फ वो समझाया कि No-Confidence Motion क्या है, ये कितनी बार आया, किसके खिलाफ आया, कैसे ये पारित होता है, ये पूरी प्रक्रिया है 198 के अंतर्गत, ठीक है। अब इसमें अगर कोई भी दिक्कत हो, देखो सरकार का संसदीय स्वरूप है जहां सरकार चुनी जाती है, और चुनी जाती है तो जहां पे वो इलेक्ट होती है वहां उसको हमेशा भरोसा बनाए रखना पड़ता है, विश्वास बनाए रखना पड़ता है। दो आपने मोशन पढ़े होंगे, एक होता है कॉन्फिडेंस मोशन, एक होता है नो कॉन्फिडेंस। तो जब भी No-Confidence Motion आएगा, जब भी No-Confidence Motion आएगा उसके बाद सरकार कॉन्फिडेंस मोशन लेके आती है, ध्यान रखना। एक बार No-Confidence Motion आने के बाद अगले छह महीने तक विपक्ष No-Confidence Motion लेकर नहीं आ सकता है। अच्छा, कॉन्फिडेंस मोशन के लिए कभी भी राष्ट्रपति भी कह सकता है कि आप बहुमत साबित करो, ये भी हो सकता है। क्लियर है? एक तो विपक्ष मांग सकता है, एक राष्ट्रपति भी मांग सकता है, ध्यान रखिएगा। अब अगर आप पॉलिटी पढ़ते हैं तो एक चीज का आंसर मुझे आप दीजिएगा कमेंट बॉक्स में कि जो फ्लोर टेस्ट है, फ्लोर टेस्ट और No-Confidence Motion, इसमें क्या अंतर होता है। I hope कि ये जानकारी आपको पसंद आई होगी, ठीक है। चलिए फिर करते हैं आपसे मुलाकात, तब तक खुश रहें, मस्त रहें और बेहतर तरीके से पढ़ाई करें।